So hey everyone, welcome to our YouTube channel Edupharmacy. मैं हूं आपका दोस्त Pharmacist Hitanshu Toriya और आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही डिटेल से बताने वाले हैं Aciloc Injection के बारे में, जो कि एक काफ़ी प्रसिद्ध इंजेक्शन है। इसकी एक गोली भी आती है, जैसा कि आपने नाम सुना ही होगा। तो चलिए आज हम Aciloc Injection के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। फ्रेंड्स, इसका मेन कंटेंट है वो है Ranitidine, जो कि ईच एम एल में 25 एम जी पर है। यहाँ टोटल 50 एम जी का एक इंजेक्शन होता है। बाकी इसके एक पैक की एक इंजेक्शन की कीमत है छः रुपये साठ पैसा। इसे मैन्युफैक्चर किया जाता है कैडिला फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। यूज़ भी इसके हम समझ लेते हैं। तो Aciloc Injection का उपयोग पेट में बनने वाले अत्यधिक एसिड की मात्रा को कम करने के लिए किया जाता है। जब व्यक्ति के पेट में गैस काफ़ी अधिक हो जाती है, जिसमें पेट फूला दिखाई देता है और साथ ही गैस की वजह से पेट में दर्द भी होने लगता है, तब भी इसे देने पर काफ़ी अच्छा रिलीफ मिल जाता है। साथ ही गैस की वजह से सिर दर्द हो या चक्कर आ रहे हो, तब भी इसे देने पर काफ़ी फ़ायदा मिल जाता है। जब किसी व्यक्ति को पेप्टिक अल्सर की प्रॉब्लम हो गई हो, जिसमें व्यक्ति को अल्सर या छाले हो जाते हैं, तो उसके ट्रीटमेंट में भी इसे देने पर रिलीफ मिलता है। वहीं एसिड रिफ्लक्स या हार्टबर्न की दिक्कत में भी इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाता है, जिसमें जलन होना एक बहुत ही कॉमन दिक्कत होती है, तब भी इसे देने पर लाभ मिल जाता है। Aciloc Injection Zollinger Ellison syndrome में भी दिया जाता है, जिसमें हमारे स्टमक में एसिड का जो प्रोडक्शन है वहाँ अधिक होता है, जिसे समय पर अगर ध्यान ना दिया जाए तो वहाँ अल्सर की दिक्कत भी क्रिएट कर देता है। बाकी इसके हम साइड इफ़ेक्ट अगर समझें तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल सिर दर्द होना, दस्त की प्रॉब्लम होना, या किसी व्यक्ति को पेट दर्द हो सकता है, लगाने वाली जगह पर दर्द या रेडनेस भी हो सकती है, जो कि हर कंडीशन में नहीं होगा। अब हम सबसे इम्पॉर्टेंट इसके dose को समझ लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसे IM भी लगाया जा सकता है या IV भी दिया जा सकता है, डायरेक्ट नसों में भी दिया जा सकता है IV में, वहीं इसे IV इन्फ्यूज़न के माध्यम से भी दिया जा सकता है। बाकी इसे जो है IV में स्लो दिया जाता है, नसों में अगर डायरेक्ट लगाया जा रहा है तो। तो फ्रेंड्स, इसे हमने जैसा कि आपको बताया था IV इन्फ्यूज़न दिया जा सकता है, तो इसमें RL, NS या DNS के साथ जो है डॉक्टर द्वारा या आपके जो नर्स वगैरह वो दे सकते हैं। इस इंजेक्शन का जो एक बार में dose होता है अडल्ट के लिए वो होता है दो एम एल, लगभग फिफ्टी एम जी का इसका जो कॉमन dose चलता है उसे दे दिया जाता है। बाकी कंडीशन के अनुसार dose में बदलाव हो सकते हैं, dose कभी भी फिक्स नहीं होते हैं, कंडीशन और व्यक्ति को देखते हुए उसमें बदलाव कर दिए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की वीडियो आप comment में ज़रूर बताइएगा। बाकी ये जो इंजेक्शन है किन दवाओं के साथ में अपना इंटरेक्शन दिखा सकता है उसकी लिस्ट भी हम आपको प्रोवाइड कर दे रहे हैं, आप चेक ज़रूर कर लीजिएगा। ऐसी रोज़ाना जानकारी के लिए आप अपने इस यूट्यूब चैनल Edupharmacy को Subscribe करना नहीं भूलिएगा। हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।